हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। जैसा कि आप लोग पता है, हम आपके लिए बैक टू बैक क्लासेस लेकर के आ रहे हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है, आपकी यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स स्टार्ट हो चुके हैं 2022-23 के। ओके, तो BA 2ndyear में अगर आप हैं और आपने जियोग्राफी ले लिया है तो हम आपके लिए लेकर के आए हैं most important and top 10 questions जो आपके एग्जाम्स में रिपीटेड पूछे जाते हैं। क्योंकि क्या है कि अगर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊँगे और आप यही पढ़ के चले गए ना, तो 80% मार्क्स तो आपके पक्के हैं कि 80% तो आप करके ही आओगे क्वेश्चंस। ओके, तो आइए देखते हैं कि इनमें कौन से क्वेश्चंस हमने रखे हुए हैं। और भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे सोशियोलॉजी हो गया आपका, उस पर भी हमने बात किया हुआ है, आपका होम साइंस का हो गया, पॉलिटिकल साइंस का हो गया, सबके top 10 क्वेश्चंस हम लेकर के आ रहे हैं। तो प्लीज एक बार चैनल पे विजिट जरूर कीजिएगा, हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। अभी रमजान का महीना चल रहा है, रोजे रह के भी आप लोगों के लिए इतना एफर्ट लगा रहा हूं, तो please share it to others और भी लोगों तक पहुंचाइए जरूर। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, पहला क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि आर्थिक भूगोल का अर्थ, अवधारणा, परिभाषा और दृष्टिकोण पर प्रकाश डालिए कि आर्थिक भूगोल आखिर होता क्या है। आर्थिक भूगोल पर पूरी डिटेल क्लास हमने लेकर के आया है, आप मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हो कि आखिर आर्थिक भूगोल है क्या। और अगर मैं नॉर्मली बताना चाहूं तो भूगोल से जुड़े हुए मानव के वो कार्य, मतलब पृथ्वी से जुड़े हुए मानव के वो कार्य जो उसको आर्थिक स्थिति उसकी मजबूत करने में हेल्प करते हैं, यानी कि जिससे उनका व्यापार चलता है, वो कहीं ना कहीं आपका कहलाता है क्या, आर्थिक भूगोल। अवधारणा परिभाषाएँ के बारे में हमने बात किया हुआ है, आप चैनल विजिट करके देख सकते हैं। वीडियो में दृष्टिकोण कौन-कौन से है, इसको लेकर के क्या-क्या जो है चीजें यूज की जाती हैं, इसमें आर्थिक भूगोल को कितने पार्ट्स में बांटा गया है, ये सारा कुछ हमने वीडियो में डिटेल बताया हुआ है, तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके जरूर देखिएगा। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो लगभग लगभग आपको हर साल ही मिल जाएगा। एक बार जरूर विजिट करके इस चैनल को बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा। पहला, पहला वीडियो ही मिलेगा आपको मेरे BA 2ndyear के जियोग्राफी का पहला वीडियो में ही ये मिल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपके पास, विश्व अर्थव्यवस्था के विकास में डब्ल्यूटीओ की भूमिका का योगदान कीजिए। विश्व की जो अर्थव्यवस्था है, पूरी दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है, ये हमने गलती से लिख दिया है, ये वह आप लिख सकते हो। विश्व की जो अर्थव्यवस्था है उसके विकास में डब्ल्यूटीओ की भूमिका, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन की क्या भूमिका है पूरी दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है उसको बेहतर करने के लिए, बहुत ज्यादा इसकी भूमिका है। अगर आप वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व जो व्यापारिक संगठन है, ये तय करता है कैसे, कहां पर, किस तरीके से आप एक जगह की चीजें दूसरे जगह पे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, किस रेट पे एक्सपोर्ट करेंगे, कैसे चीजें करेंगे, तो वो सारा कुछ कहीं ना कहीं डब्ल्यूटीओ की भूमिका उसमें बहुत रहती है। तो विश्व की अर्थव्यवस्था के विकास में डब्ल्यूटीओ की बहुत भूमिका रही है, कैसे कैसे रही है वो सारा कुछ आपको डिटेल चीजें मेरे वीडियो में मिल जाएंगी, तो एक बार विजिट करके जरूर देख लीजिएगा। ओके, तीसरा क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है कि विश्व के प्रमुख सागरीय व्यापारिक मार्ग का वर्णन करो। विश्व के प्रमुख सागरीय व्यापारिक मार्ग मतलब कि विश्व के वो व्यापारिक मार्ग जो सागर से होकर के जाते हैं, क्योंकि आप देखोगे दुनिया में आज भी ट्रेड का जो मैक्सिमम काम है वो समुद्र के जरिए ही होता है, क्योंकि, अ, पानी के रास्ते से चीजों को लाना जो है कम पैसे में, कम खर्चे में और ज्यादा चीजें पहुंच पाती हैं, जल्दी भी पहुंच पाता है। अगर आप वही चीजें प्लेन से लाओगे तो खर्चा कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगा, जबकि पानी में वो खर्चा थोड़ा सा कम पड़ जाता है।
और जो है बड़ी बड़ी जहाज़ों के माध्यम से वो चीज़ें लाई भी जा सकती हैं। तो क्योंकि अगर आप दूसरे कंट्री से ला रहे हो, आपको समुद्र पार कराना है तो दो ही ऑप्शन है, या तो नाव पे मतलब जहाज़ पे लेके आओगे पानी वाले या उड़ने वाले। उड़ने वाले जहाज़ पे आपको बहुत ज़्यादा ही पैसा पड़ जाएगा। तो व्यापारिक जो है, सागरीय व्यापारिक मार्ग है, उनका अपने आप में बहुत महत्व है। स्वेज नहर आप देख लीजिए, स्वेज नहर से एक दिन की कमाई उसकी अरबों खरबों में एक दिन की कमाई है, वहाँ पर जो टैक्स लग रहा है उसका। फिर भी आ रहे हैं लोग, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो है व्यापारिक मार्ग को बहुत बढ़ावा देता है और कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे यूरोप से आने वाली चीजों को कम से कम जो है 2000 किलोमीटर से वो कम कर देता है। तो उतना जो ईंधन खर्च होता है तो उसके लिए वो टैक्स भी देना अफोर्डेबल होता है। तो समुद्री मार्गों का अपने आप में बहुत महत्व है। अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर का कि व्हिटसली द्वारा प्रस्तुत विश्व के कृषि प्रदेश की विवेचना कीजिए। व्हिटसली ने विश्व को कृषि प्रदेशों में बांटा हुआ है पूरी दुनिया को, और उनके द्वारा बांटा गया तेरह टाइप का प्रदेश उन्होंने पूरी दुनिया को बांटा है कि तेरह प्रकार के प्रदेशों में पूरी दुनिया को हम बांट सकते हैं। तो व्हिटसली ने तेरह भागों में बांटा हुआ है। वीडियो आ चुकी है चैनल पे, एक बार विजिट करके जरूर देख लीजिएगा। ओके, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हो, कह रहा है संसाधन क्या है, संसाधन के वर्गीकरण पर प्रकाश डालो। तो संसाधन क्या है, तो कोई भी ऐसी चीज जो मनुष्य के यूज में आई और मनुष्य ने उसका यूज करके कुछ नई चीजों का इजाद कर दिया है, जो कुछ नई चीजें बना दिया है, वो संसाधन कहलाता है। और कोई भी चीज संसाधन तब तक नहीं होगी जब तक मनुष्य उसका यूज ना कर ले। जब मनुष्य उसका यूज कर लेता है तब बेसिकली वो कहलाता है बेसिक रूप से संसाधन। संसाधन के कई सारे वर्गीकरण हैं, वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी तो जरूर देखिएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपके पास, संयुक्त राज्य अमेरिका में लौह इस्पात उद्योग के वितरण की व्याख्या कीजिए कि संयुक्त राज्य अमेरिका में लौह इस्पात का उद्योग कहाँ है, कहाँ कहाँ पर बटा हुआ है, वितरण कहाँ है लौह इस्पात उद्योग का, उस चीज के बारे में डिटेल आपको अध्ययन करनी है। ओके, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। आइए अब आगे बढ़ते हैं सेवंथ नंबर क्वेश्चन की तरफ। सेवंथ नंबर क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ आ रहा है, वेबर द्वारा प्रतिपादित औद्योगिक अवस्थी सिद्धांत की विवेचना कीजिए। वेबर ने जो है औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत दिया हुआ था कि कहाँ पर कौन से उद्योग लगाए जा सकते हैं, उनकी अवस्थिति कहाँ पर रखी जा सकती है, और उस पर उन्होंने अपनी पूरी एक थ्योरी दिया हुआ था, जिस थ्योरी के बारे में बात करनी है, बहुत फेमस अपने आप में ये थ्योरी हुई थी, तो उसके बारे में समझना है, बात करना है इस जो है क्वेश्चन में। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी तैयार करके जरूर जाएगा एग्जाम में। एट नंबर क्वेश्चन है आपके पास, वान थ्यूनेन द्वारा प्रतिपादित कृषि अवस्थित सिद्धांत की विवेचना कीजिए। कृषि को लेकर के कृषि कैसी होनी चाहिए, गाँव कैसे बसे, उसके आसपास कृषि की व्यवस्था कैसी हो, तो उस पर वान थ्यूनेन ने अपनी पूरी थ्योरी दिया हुआ था कृषि अवस्थिति के सिद्धांत को लेकर के। उसके बारे में भी हमको बात करनी है, तो I think जरूर हम बात करेंगे। और वान थ्यूनेन के अगर बारे में थोड़ा सा हम रखें तो इन्होंने कहा था कि मतलब जो कृषि होनी चाहिए ना, वो एक जगह हमारा है, एक गाँव है, उसके चारों तरफ गोलाई में होना चाहिए, मतलब बीच में गाँव हो और आसपास से क्या हो, खेत हो, तो उससे हम ज्यादा रीच कवर कर सकते हैं, ऐसा वान थ्यूनेन का मानना था। अगला क्वेश्चन है नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन कि विश्व में वन संसाधन का वितरण और संरक्षण की विवेचना कीजिए।
वन भी अपने आप में संसाधन है, कहा जाता है कि वन भी अपने आप में संसाधन है और वृक्ष बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वन संसाधन क्या है, इनका महत्व क्या है, इनका वितरण कहाँ है, विश्व में कहाँ कहाँ पर वन किस लेवल पर कितना ज्यादा पाया जाता है, कम पाया जाता है, उस चीज के बारे में पूरा हमको नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में अच्छे से समझना है कि आखिर वन संसाधन विश्व में कहाँ कहाँ पर है और उसके संरक्षण के लिए कौन सी गवर्नमेंट, विश्व की कौन सी गवर्नमेंट क्या काम कर रही है और हमारी इंडियन गवर्नमेंट उस चीज के लिए क्या काम कर रही है। इस चीज पर थोड़ा सा मतलब जब आप क्वेश्चन का आंसर दे रहे होंगे तो इन चीजों का ख्याल रखना जरूरी है। ओके, अब आओ देखते हैं टेंथ नंबर का क्वेश्चन। टेंथ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि अंतरराष्ट्रीय व्यापार में एपेक के महत्व को समझाइए। जो एशियन कंट्रीज हैं उनका एक अपना आ, जो कह सकते हो संगठन बना हुआ है एपेक, बहुत महत्वपूर्ण ये संगठन है अंतरराष्ट्रीय व्यापार में। तो एपेक का अपने आप में क्या महत्व है, इससे क्या अच्छाइयां हैं, क्या चीज प्रॉब्लम सॉल्व होती है, कैसे ये अपने आप में बहुत ज्यादा ही वैल्यूएबल हो जाता है एपेक एशियाई कंट्रीज के लिए, उस चीज के बारे में आपको बात करनी है टेंथ नंबर क्वेश्चन में अंतरराष्ट्रीय व्यापार में एपेक की भूमिका जानने के लिए। ओके, चैनल पे विजिट करके आप ये सारे वीडियोस जितने भी ये क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये सारे क्वेश्चंस के वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। तो एक बार चैनल पे विजिट जरूर कीजिए। If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर दीजिएगा। अभी इसी के नेक्स्ट स्लाइड पे आप देख रहे हो मैंने दूसरा सब्जेक्ट भी होम साइंस का लिख करके रखा है और इसकी वीडियो भी इसके बाद मैं बनाने वाला हूं। तो अगर आप होम साइंस भी आपने ले रखा है तो आप नेक्स्ट वीडियो भी देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। ओके मेरे दोस्त, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, bye bye.